अधिक नेचर ओफ एटम्स और आयन्स दिखिए ध्यान से हम दो तरह से डिफाइन करते हैं मैगनेटिक नेचर को मैगनेटिक नेचर एक होता है पैरा मैगनेटिक पैरा मैगनेटिक और एक होता है डाया मैगनेटिक तो यह टापिक हमारे को करना है हमें करना है मैगनेटिक नेचर पैरा मैगनेटिक डायन मैगनेटिक पैरा मैगनेटिक का मतलब वो सारी स्पीशिस बले वो एटम हो या आयन हो जिसके पास unpaired electron क्या होगा पेरा मेंगनेटिफ all species having unpaired electron unpaired electron are paramagnetic एक भी unpaired electron है वो पेरा मेंगनेटिक है और दाइमेंगनेटिक all species having all electron are paired all electrons have all electrons are paired called diamagnetic species पेरा मेंगनेटिक है तो यहां हमारे पास आजाएगा magnetic momentum जिसको हम mu से represent करेंगे mu की जो value होती है वो होती है हमारे लिए 2n क्या लिखेंगे हम root में n और n प्लस 2 unit बनेगी इसकी bore magneton BM bore magneton n यहां पर क्या है n show number of unpaired electron unpaired electron अगर किसी में unpaired electron की value बढ़ रही है तो mu की value भी बढ़ेगी तो n की value और mu की value में अगर आप चार्ट बनाना चाहें तो आप मुझे बताओ अगर unpaired electron ही 0 है तो इस formula में 0 रखने पर आपको mu की value क्या मिलेगी 0 अगर 1 है तो 1 रखने पर क्या मिलेगी सामने देखें और फिर बताएं root 3 बनेगा तो root 3 की value कितनी है 1.732 तो root 2 तो 2 root 2 यानि 1.414 यानि 2.082 3 रखेंगे तो 3.9 के असपास आजाएगा 4 रखेंगे 4.9 और 6 रखेंगे 5 रखेंगे या n रखा तो n.9 रख सकता हूं मैं क्योंकि 3 पर 3.9, 4 पर 4.9, 5 पर 5.9 तो n value पर क्या हो जाएगा n.9 easy है कोई दिक्कत नहीं है तो अगर किसी में unpaired electron suppose माल लो 6 है तो mu की value क्या होगी 6.9 are you getting this point? लिखें यहां mu की value क्या आएगी pera के लिए not 0 और यहां mu की value क्या आएगी dia के लिए 0 कोई doubt नहीं होना चाहिए यह आपने करा किस के लिए atom और ions के लिए लेकिन हम फिर भी example से और अच्छे समझेंगे तो पहले यह लिख लीजिए magnetic nature of atoms and ions simple सा है कि हमें atom और ion दो अलग-अलग species दीए और उनके अंदर हमें magnetic nature बताना है ठीक है तो कैसे हम देखते हैं तो पहले इसके अंदर एक और word डाल देते हैं case first जल्दी से लिखें इसको magnetic nature of atoms atoms यानि की हम neutral atom की बात कर रहे है वह atom जिसमें electronic configuration दिया गया है और हमें बताना है कितने atom unpaired electron है तो मैं अपना favorite example ही ले लेता हूं सीधा chromium के अंदर chromium के अंदर क्या रहता है electronic configuration आप जानते आरगन जल्दी से बोलाओ unpaired electron यानि unpaired electron कितने दिख रहे हैं आपको easy है तो यह तो एक atom के अंदर आपने निकाला सीखा है chromium की जगह कोई भी और atom ले लो आप Magnes ले लो तो क्या जाएगा Magnes के अंदर या Magnes नहीं हम कुछ और अच्छा element ले देते हैं हम ले लेते हैं copper chromium की copper argon यह भी हमारे पास एक exception case है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस unpaired electron कितने है इसमें एक 3D10 होता है ध्यान रखना 3D10, 4S1 यहां 4S1 3D5 तो unpaired electron 1 है तो mu की value क्या होगी यहां पर mu की value क्या होगी 1.732 formula आपके पास ही n, n, plus 2 में अगर n की value 1 रखते है आपके पास mu की value क्या है 1.732 is that clear? अगला case हमारे लिए बहुत important है और वो है second case magnetic nature of metal ion metal ions कैसे निकालेंगे metal ions के अंदर फिर एक साथ लिख लेना पहले समझ लो कैसे हम देख रहे हम पहले element का electronic communication लिखेंगे यानि metal फिर उसमेंसे liberate करेंगे liberate electron फिर metal हमारे पास आयन आएगा metal ion फिर उसके बाद हम unpaired electron निकालेंगे N और फिर हम निकालेंगे mu यह हमारा process होना चाहिए लेकिन यहां हमारे पास सबसे पहले metal electronic configuration आना जरूरी है और उसके लिए आपको कौन से रूल्स चाहिए है होंस आपबाव पावली सारे रूल्स लगा गया metal का electronic configuration लिख लो पहले लिख लिया अब electron liberate करना है और इसके लिए कोई rule नहीं लगाना आपको मेरा ही rule लगाना है SL rule क्या है यह rule यह rule हमारे पास इस तरह से कि electron कहां से निकाल ला है electron liberate from outer most shale निकालते वक्त हम डालते वक्त हम पूरे rules लगा दिया हमने डालते वक्त हमने सारे rules लगा दिया होंस पावली सारे लेकिन निकालते वक्त उस electron को निकालना है जो सबसे बाद में ठीक है कैसे example से और अच्छा समझ में आएगा फिर उसके बाद metal का electronic configuration आएगा unpaired electron आएगे और फिर क्या आजाएगा mu भी आजाएगा example समझते है मेंगनीज मेंगनीज का electronic configuration क्या है आरगन 4s 2 3d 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 5 आप सब जानते हैं फिर mn plus 1 आरगन 4s 2 3d 5 अब electron कहां से निकालें 3d से निकालें या 4s से एक electron निकाला है क्यों निकाला है इस से क्योंकि outer motion यहाँ पर 3d नहीं है 4s है तो 4s से ही निकलेगा outermost orbital से निकलेगा यहाँ अमर पस mn plus 2 अगर निकालना है तो जब तक इसके अंदर electron है 4s में तब तक यहीं से निकलेंगे mn plus 4 ले लिया suppose मैंने तो अब एक साथ कितने electron निकालने 2 तो पहले निकालने तो 4s 0 3d 3 अब सीधे 2 electron निकाल दिये मैंने और निकाल लो 7 मैंने बना लिया तो क्या हो जाएगा आरगन 4s 0 3d 0 3d तीनो electron और निकाल दिये तो बताएए यहाँ पर इसके लिए मुझे वैल्यू क्या होगी कितने NPR इलक्टवन है 5 यह तो 2 है दोनों ही पैर है है या नहीं है इसके अंदर 2-0 electron तो 5 NPR इलक्टवन है तो यहाँ मुझे वैल्यू क्या होगी 5.9 यहाँ 6 है मुझे वैल्यू कितनी होगी 6.9 मिउ की वैल्यू कितने पांच यानि 5.9 मिउ की वैल्यू अन्पेड इलक्ट्रोन कितने है तीन 3.9 मिउ की वैल्यू कितनी होगी यहां पर 0 ता आप मुझे simple language में बताए इन सम्में किन दो species का मिउ सेम होगा सबसे ज्यादा होगा मन प्लस वन का किलियर रहे ना किसका सबसे कम होगा मन प्लस 7 का तो यह एक बहुत ज्यादा कोई टफ नहीं है आपको बस ध्यान अगना है इलेक्ट्रोन फिल करते वक्त हम होंस पावली आप बाउस सब लगाएंगे लेकिन निकालते वक्त उस इलेक्ट्रोन को पहले निकाल देंगे जो आउटर मोस्ट और्बिटल में से फिर अंप्याड एलेक्ट्रोन देखेंगे अगर एन अंप्याड एलेक्ट्रोन आ रहे है तो मियू की वैल्यू एप्रॉक्सिमेट एन पॉइंट नाइन आईगी उसकी यूनिट बार्मेंगने कि मैंगेटिक है, MN लिख लेक्ट यू यह हमारे लिए डाइमेगनेमेटिक है, डायमेगनेटिक, बाकी सब 1 मेंगनेटिक है, तो और यह यह बहुत सब और ऐसे इसनिग्सम्पल आप खुद कर सकते हैं आपसे पूछा जा सकता है किसका मै्गनेटिक मोमेंट submergedesi कों किसका तो बता वो किसके बराबर है इन सम्में से मन प्लास वन तो ऐसे भी पूछा जा सकता है which of the following pair have same the value of magnetic momentum तो बहुत ज्यादा टफ अली बात नहीं है आप कर सकते हो ठीक है लिखें इसको अब लिखें इसको हुआ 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 है